Hello dear students, welcome back to my YouTube channel So, चलो राजे, इस वीडियो दिवीच आसी फोर्थ अपना टेस्स सीरीज स्टार्ट करांगे साथा बच्चे आज दा फोर्थ टेस्ट है जड़े बच्चे मेरे चैनल देना अर्रेडी बच्चे ज़ाइन टेस्स सीरीज ज़ाइन कर चुक्केया जुडे हुए या, उनना नहीं, हुन तक त्री टेस्ट बच्चे युनेट वाइस हो चुक्केया So, आज दा साथा फोर्थ टेस्ट है, फोर्थ टेस्ट बच्चे फोर्थ युनेट दा है Electromagnetic Induction and Alternating Current और इस वीडियो दे विच बच्चे में एक चीज होर आड कितीया Board Exam, जाण आज लिख देता बच्चे Board Paper Pattern Board दा जो Paper Pattern होएगा वो इस सरीकेता होएगा So, 2 Marks दे होंगे बच्चे एक Qeošn, थोड़ा 2 Marks दा आएगा 3 Marks दा Qeošn बच्चे एक Theory Qeošn होएगा और एक Numerical Qeošn होएगा ठीक है थोड़ बोर्ट दे वेचे थोड़ प्यपर जड़ा स्लिबर साओ दे वीचे चीज मेंशन किती हुई हा वन और एन इदा मतला इक थेयरी दा कोशन होएगा और इक नुमेरिकल होएगा इदे वेचे कोई भी 5 मार्क सा कोशन नहीं आएगा टोटल जड़ा 7 मार्क सा थ सिमिलरली जिदा बता भी 3 मार्क से विचे बचे इतर नुमेरिकल दे विचे चोईस होएगी ओ थानों टेस्ट दे विचे जरूर इंटर्नल चोईस मिल जएगी सो 1-12 बचे थोड़े mcqs है mcqs और true false बारा नमबर दी 13-15 मतलब तीन कोशन थोड़े 22 मार्क से होँगे मतल पूरा टेस्ट थोड़ा एक कंटा 10 मिंट दे अंदर कम्प्लीट हो जाना चाहिदा फॉर एक्जामपल थोड़ा टेस्ट बचे स्ट होया पांच वजे है ना तुसी पांच वजे स्टार्ट किता पांच वजे तो लेके 6 वाज़के 10 मिंट तक जड़ा थोड़ा थोड़ा असी नहीं करने इस वीडियो नाल बच्चे था नो ये बेनेफिट हो जेगा हो सागता काफी बच्चे जेना नो क्योंकि बुक वेच सारे टॉपिक्स है न सो बुक वेच असी सारे टॉपिक्स रीड आउट कर ले बट जो साथी स्लेबस वीच मेंशन नहीं या असी वो टॉपिक्स नहीं करने होन बच्चे स्लेबस तुसी चेक कर साकते है Electromagnetic Induction Electromagnetic Induction बच्चे एक सिंपल जया टॉपिक है और बच्चे हाटली 1 या 2 मांक्स दा कुश्चन इत्थो बन सकते है Next आजो Faraday's and Henry's Experiment बच्चे एक कदे भी लॉग कोश्चन या 2 मांक्सा कोश्चन हल्ले तक कदे नी बनिया बठा एत्थो MCQs एक्सेक्टरा बन साकता है सो एननों तुसी MCQs जे ले जडाया प्रपेर कार साकते जिनना बच्चे आदा टार्गेट 70 आउट आफ 70 या बच्चे ओ Faraday's Experiment अच्छी तरी किनाल करके जानगे Next आजो Magnetic Flux बच्चे Magnetic Flux एददा टापिका जित्थो कहलो कि धोटा MCQs बनन दे चांसीज बहाँ जादा हुंदे कि SI unit दाज दो एदे, dementia formulas दाज दो एक्सेक्टरा Next आजो Faraday's Law बच्चे Faraday's दे दो laws हाँ First law and second law This is most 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 important for two marks है ये बच्चे 2010 तो लेके V तक पता नहीं किन्नी घवार रपीट हो चुका है अगर 10 साला ता मान लो भी 8 साल वीच जरूर रपीट होया हुएगा So Faraday's law तुसी बहुत बहुत अच्छी तरीके दिनाल प्रप्योर कर लेना Definition भी और Mathematical portion भी Next induced EMF and current ये ज़स्ट definitions इन्हों अच्छी तरीके दिनाल प्रप्योर कर लेना Lens law and conservation of energy बच ये थो MCQs भी बान जान दा इस topic दा MCQs भी बान जान दा 2 marks दा कुशन भी बान जान दा दे 3 दा भी बान जान दा So Lens law था the most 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 important topic है So ये नों बिलकुल भी छटगे नी जाना अगर था उन्हों MCQs ना दिखेगा 2 नमबर चे दिखेगा 2 चे ना दिखेगा 3 चे दिखेगा मतलब ये topic most important है Next आजो emotional EMF थोड़ा जे less important है सटे Punjab बोट देवीच थोड़ा जे एदनी के ऐसा दे कि आना ही नी आ सकता बट जड़े weak student है जिनना नों physics अखी लग दिया है वो बच्चे आज थाड़ दो topic जिनना था target 70 out of 70 है असी कुछ भी छोड़ के नहीं जाना Self induction and mutual induction बच्चे ए topic भी most most important topic है दोनो Self induction and mutual induction नाल ही थे topics है बच्चे coefficient of self induction, coefficient of mutual induction और solenite वाला topic हना उन बच्चे थे solenite वाला एक topic हना सानो mention नी किता गया बट तो सी self induction and mutual induction दोना थे ही topics कर लेना clear हो गया बच्चे कुछ एक topic हुन दिया कि साथी बंजाब ओड़ दे वीचे 10 ले बज़ दे वीचे लिखे नहीं हुन दे बट कहलो important हुन दे आ आ जान दिया तो आसी ओवले topic छड़ के नहीं जाने ठीक है next आ जो alternating current बच्चे definition आ फेजर डाइग्राम ज़ जड़िया है वो थानो LCRC रिसर्कट एक सेक्टराज मिल जान गिया next आ AC applied across resistance AC कितना apply करांगी resistance across AC applied across inductor जिननों बच्चे एसी pure inductor pure capacitor pure resistor के दन नहीं छोटा जे आर्टिकल है थानो दिनेश दी बुक या modern दी बुक के दे विचे इदे ही मिलेगा pure resistor, pure capacitor एक सेक्टरा टॉपिक है ना next आ जो AC applied across LCR यह लिखिया है quantitative treatment only quantitative treatment मतलब कि डाइग्राम पुच्छी जा सकती है ते कहलो mathematical portion पुच्छी जा सकता बहुत जादा detail जड़ी दिवारे नहीं पुच्छी जा सकती बट तुस्य यह topic चंगी दे रहना prepare करना है clear हो गया so quantitative treatment नो पूल जो यह topic अच्छी तरीके देना prepare करना है next आ जो LCR series circuit resonance बच्छे resonance तो MCQs बन सकती है यह एदा ही subtopic है एदा ही subtopic है मतलब बेदे नाल ही पुच्छा जा सकता next आ जो बच्छे आ जड़ा topic अच्छी आवला resistor, pure resistor, pure inductor यह 22 marks दे कुश्यन सा ठीक है जी 3 marks दा कुश्यन बच्छे LCR series circuit थोड़ा 3 marks दा कुश्यन है then power in LAC बच्छे यह थोड़ा 3 marks दा कुश्यन है यह थोड़ा नुमेरिकल्स भी बान साक दिया बच्छे LCR दे भी नुमेरिकल्स most most important है similarly pure inductor resistor दे नुमेरिकल्स भी important है next order, wattless current बच्छे हल्ले थाक के एक्जाम दे विच बहुत कट पुच्छे आ गया सो दोसी skip करना चाने तक कर साक दिया EC generator और transformer बच्छे 3 marks दे कुश्चे है कि मन के चलो विच विच व पिपर आन्दे चांसे बहुत जाद है हुन देख्या जावे मुटा मुटा बच्छे 3 marks दे कुश्चे जड़े कुश्चे ज़े देख लिए सा decade बान दिया number 1 बच्छे lens law दे conservation of energy फर्स्ट कुश्चन जड़ा थोड़ा लॉंग कुश्चन बन सकदा second कुश्चन self induction दा third कुश्चन mutual induction दा उस्तो बाद LCR series circuit दा बच्छे fourth कुश्चन then power वाला fifth कुश्चन EC generator six कुश्चन transformer seventh कुश्चन सत कुश्चन से विच्चो बच्चे एक कुश्चन आएगा ही आएगा clear हो गया सवसी कोई भी कुश्चन स्किप करके नहीं जाना जैसा नों अच्छे नमबर जाही दिया similarly two marks देले भी बच्चे कुश्चन आएगा ही आएगा एक कुश्चन साड़ा two marks दा भी आना lens law जड़ा या conservative इतों भी two marks सा पुच्चा जा सकता उन प्योर resistor, प्योर inductor दे प्योर capacitor इना चो two two marks से questions जड़े आप बान सागदे देख्या जावे ताँ बच्चे थड़े ही six questions आजड़े की two marks से बान सागदे बाकी ता बच्चे back questions बहुत तरहा तरहा दे हुन दिया ना की capacitor increase करती, DC block हो गया, EC block हो गया, किद्दा हो गया एक्सेक्टर वो questions सा है गई या मतलब एना चुड़ा syllabus सा थाड़ा बहुत अच्छी तरीके ना तुसी prepare करके जाना clear हो गया जी, कोई भी डाउट हो वे ता comment section दे विच पुछ साकदिया telegram channel दे पुछ साकदिया चलो बच्ची आजड़े आजड़े आसी test start करांगे so first question हा, for the current in LCR circuit to be maximum LCR circuit दे अंदर current maximum कदो होएगा so नीची options हा, तुसी एक किसे दे tick लगाने next है, straight conductor है, length 0.4 meter is moved with a speed of 7 meter per second perpendicular to the magnetic field induction था नू गिवाना, EMF जड़े पता करन लिकिया बच्चे एक question था नू बोड़ दे अंदर 100% नहीं आएगा ठीक है, होन मैं MCQ से विच क्यों पादेता क्योंकि था डी जड़ी आएक तरा आदी, numericals दी practice होजवे जड़े बच्चे आने, बच्चे numericals असी चड़के नहीं जाने तुसी सिरे दे नलायका, मालोसानो कुछ भी नहीं आता कुछ कुछ टापिक से द्दा दे हुन दे जड़ना दे, बच्चे सिद्धे formula पूट केते values पूट केते हैं, सिरफ formula भी लिखके आऊंगे ता बच्चे teacher ने अद्दा इक नमबर दे दे ना सो सी numericals physics दे विचे चड़के नहीं जाने that is why मैं एथे एक numerical पादेता compulsory numerical की बच्चे करके ही जान ठीका जी, otherwise बच्चे सारी पंजाब बोर दे विचे numerical based को चड़े question ना, MCQs वो नहीं आणगे, next आजो, lens law is a हुन बच्चे, इह most important, most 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 important question है कि केड़ा law of conservation जड़ा हुएगा lens law किस चीज नो करेगा हुन एचे दो option सदा दिया, जैचे बच्चे जादा confused हुन दिया so देखने आज जदे test दे विच किनने बच्चे कैलो सही answer दिया next आजो, if number of turns per unit length of the coil of the solenate is double ता self induction जड़िया, तुसी पता करनी है fifth question है, induced EMF produced in a conductor moving through a dash is called emotional EMF direct definition, filling the blank, MCQC form दे विचे थो नो direct दे जिता बच्चे definition है, जोड़े बच्चे नो definition आज दिया, वो दा 100% परसेंट हो जेगा next है, SI unit of magnetic flux, बच्चे हुन तक तुसी test series जिनने बच्चे ने जोईन किते हुए तुसी देख रहा होईगा कि मैं हर test दे विच, SI unit dementia formula जुरूर डाल दिया, क्यों? क्योंकि थोड़ी paper तक जांदे जांदे तुसी अपने SI units, etc. अच्छी तरीके ना, learn कर लो, ठीक है, most important हुन दे साधी Punjab बोट दे विचे नेक्स्टा, what is the induced EMF, known as bag EMF, जड़ा induced EMF है नो, उसी bag EMF क्यों बोल दिया, why is the core of transformer laminated, this is also most, most, most important MCQs MCQs कहलो, यहां two marks सा question कहलो, कई वरी बच्चे यही question, two marks दे विचा जनता है, कि why is the core of transformer laminated, ताथ उसी चंगी तरीके ने नो explain करते ना है नेक्स्ट आजो, AC generator is a device which converts, यह ता बिल्कुली simple question है, ठीक है, नेक्स्ट बच्चे तिन मैं था नो, true false देते हैं, true false दे नाल पड़के, जड़े तुसी अपने tick लगा देने, हुन असी start करांगे two marks दे questions, हुन बच्चे two marks दे questions से विच किया है, ता नो three questions मैं देते है, state and explain Farad is law of electromagnetic induction, जड़ा किसी 10 ता article आया हुया, next हा, why can high frequency current pass easily throw a capacitor, हुन देखो यह reasoning based question है, मतलब, direct question नहीं आया हुया, कुमा की question पुछ लिया गया, अगर frequency high कर देते जावे, ता जड़ा capacitor आ हो देवे, जो current pass easily, easily pass कर जान था, इन्हों explain करना दुसी, next हा, explain two major causes for the losses of electric power, electric power transformer देंदर, direct question आया हुया, बच्चे, सिरफ major causes तुसी लिखनेया, losses लिखनेया, हाना, हुन आजो three marks दे questions, define coefficient of self induction and find an expression for the solenide, हुन एवी बच्चे, direct question हा, कोई कुमा आफिरा की question नहीं पाया, 17th question दिखो, drive the expression for the impedance of an AC circuit, not easy, AC circuit with LCR circuit in series, बच्चे, इक question मैं क्यों पाया, क्योंकि impedance पता करनी, impedance मतलब Z पता करनी है, तुसी, ठीक है, चाहिए साथ इसले बसे बिच, quantitative treatment लिखिया, बढ़ तुसी यह वाला article, because this is the most, most, most important article, तुसी यह चाटिके नहीं जाना, full-fledged तुसी, phasor diagrams, ठीक है, mathematical portion, etc, तुसी सारा ही करना है, next बच्चे दिनाल, simple numerical है, और LCRC research दा, हुन दिखी रहा है थे, LV या, CV या, RV या, LCRC research दा ही numerical है, और अच्छी तरीके दे, नाल, तुसी यह उन्हों solve करना है, next आजाओ, describe the principal construction and working of an EC generator, EC generator, the principal construction and working, तुसी अच्छी तरीके ना लिखनी है, with diagram, explain करनी है, नाल ही यह थे एक छोटा जा, transformer दा बचे, कैलो, numerical है, numerical भी बचे, neat and clean, calculation थोड़िया, बिल्कुल, correct जड़िया हुनिया चाहिए और थोड़िया, पेपर दे अंदर, simple calculator allowed है, simple calculator हना, जोड़ा black color दा बचे, calculator हुन दा मतलब, जिदे हो, ते sign cause, etc. ना लिख्या होवे, sign cause वाला तुसी नहीं यूज कर सकते, simple calculator यूज कर सकते हैं, so आज दे देस्टे लिए बचे, all the very best, वीडियो अच्या लगरिया होँना, वीडियो लाइक, शेर जरूर कर दियो, अगर चैनल दे फर्स टाइम आए हो, तो चैनल नो subscribe कर दियो, thank you so much.